हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो आउर यूटूब चैनल जी एल डाइमंड दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 26 जनवरी यानि गंतंतर दिवस पर बोली जाने वाली कुछ चुनिंदा साहरी तो दोस्तों आप भी चाहते हैं कर अब की बार आपकी परफॉर्मेंस के अंदर चार चांद लग जाएं तो इन साहरी उसको आप नोट कर लीजिए इनकी प्रैक्टिस कीजिए और अपने भासन के अंदर एक जान डालिए चलो दोस्तों हम सुरू करते हैं दाग गुलामी का धोया है जान लुटाकर दीप जलाए है कितने दीप भुजाकर मुश्किल से मिली है आजादी तो फिर इस आजादी को रखना होगा हर दुस्मन से आज बचाकर देखिए दोस्तों आप इस सायरी को नोट कीजिए और बार बार प्रैक्टिस कीजिए प्रैक्टिस मेक्स इमैन परफेक्ट अगर आप बार बार इस सायरी को बोलेंगे अपने घर पर अभ्यास करेंगे तो आपकी स्टेज परफोर्मेंस के अंदर चार चांद लग जाएंग खुश नसीब होता है वो खून जो देश के काम आता है देखिया दोस्तो कितनी जबरदस्त शायरी है इस परकार की शायरी को अगर हम अपने वक्तव्य के अंदर अपने भाशन के अंदर स्थान देंगे तो लोग देखते रह जाएंगे आपकी परफोर्मेंस को चलिए दोस् अंदा फिर से लहराते हैं सुनहरा रंग है गंतंतर का सहीदों के लहू से एसे सहीदों को हम सब सर जुकाते हैं तो निश्चंद्य दोस्तों यह आजादी यह हमारा अपना सविदान हमें बहुत कुछ लुटा कर मिला है तो हम इस भारतवर्ष का सम्मान करें और चलिए द मैं हूँ इसका हनुमान यह देश है मेरा राम चाती चीर के देख लो अंदर बैठा है हिंदोस्तान तो दोस्तों इस परकार की प्रेम और महबत हमारे हर्दे में हमारे दिल में भारतवर्ष के लिए होनी चाहिए यह नफरत बुरी है ना पालो इसे दिलों में खलिस है नि ना उसका यह वतन है हम सब का बचा लो इसे दोस्तों जब भी भारतवर्ष को बचाने की बात आए तो हमें हमेशा आगे रहना चाहिए इस तरह के वक्तव्या को आप अपने स्पीच में सामिल कीजिए और अपने वक्तव्या के अंदर एक निया जोस भरिये दोस्तों आज के हालात के उपर मैं एक शायरी आपके लिए लेकर आया हूँ कहते हैं कि भूक गरीबी लाचारी को इस धर्ती से आज मिटाएं भारत के भारतवाशी को उसके सब अधिकार दिलाएं दोस्तों इस तरह के नए थोच नए विचारों के साथ आओ सब मिलकर नए रूप में ग कि भूक गरीबी और लाचारी को हम आज इस धर्ती से मिटा कर सभी भारतवाशीयों के लिए एक समान अधिकार लेकर आएं दोस्तों नेक्स्ट शायरे कि इतनी सी बात हवाओं को बताए रखना रोशनी होगी चिरागों को जलाए रखना लहू देकर किया जिसकी हिफाज़त हमने ऐसे तिरंगे को हमेशा अपने दिल में बसाए रखना तो दोस्तों ये तिरंगा हमेशा हमारे हर्द्य में रहना चाहिए हमेशा हमेशा सम्मान करना चाहिए तो इनी सब्दों के साथ आज की इस वीडियो के अंदर इतना ही लेकिन नेक्स्ट वीडियो हम जल्दी आपके लिए लेकर आएंगे तब तक आप हमारे चैनल के साथ बने रहे थैंक्स पूर वाचिंग